Hello friends, this is NAInraj and welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स आपका स्वागत है। आज जैसा कि फ्रेंड्स आप थंबनेल पे देख चुके हो, आज की वीडियो में आपको कुछ Good News जो है वो देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स क्या कुछ आज की न्यूज़ है, आज की इस वीडियो में हम वो देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को Nanraj Dhar करके सब्सक्राइब कर सकते हो। साथ में फ्रेंड्स हमारा Telegram ग्रुप अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, ai marketing ऑफिशियल करके। Telegram पे हमारा जो है वो चैनल भी है Nanraj Dhar करके, जिससे आपको फ्रेंड्स, अ, मोटिवेशन जो है वो देखने को मिलेगी। मोटिवेशन हिंदी में हम मोटिवेशन पोस्ट जो है यहाँ पे अब अपलोड कर रहे हैं, तो आप मोटिवेशन फ्रेंड्स ले सकते हो, आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। तो हिंदी में पोस्ट ताकि आपके लिए भी ईजी हो जाए और आप जो है डेली मोटिवेशन ले सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं फ्रेंड्स आज के क्या कुछ नए अपडेट हैं, क्या कुछ Good News है। सबसे पहले फ्रेंड्स हम Good News की बात करें ai marketing में, तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, रोबोट ने 10/7/2022 का रोबोट ने फंड उठाना शुरू कर दिया है और साथ में फ्रेंड्स रोबोट ने 11/7/2022 का फंड उठाना शुरू कर दिया है। अब फ्रेंड्स Good News ये है, जब रोबोट ने अब डिले देखें फ्रेंड्स, तो रोबोट ने अगर 11/7/2022 का फंड उठाना शुरू कर दिया है, एक्चुअल जो डिले है फ्रेंड्स वो डिले 7 डेज़ का है और ऐसे डिले देखा जाए वो 9 डेज़ का है, तो एक्चुअल डिले जो हमारा है वो 7 डेज़ का है। अब फ्रेंड्स आप Good News ये है कि रोबोट एक दिन एक ना एक दिन पीछे जो है आ रहा है। नेक्स्ट मीटिंग तक फ्रेंड्स आई होप कि रोबोट 48 आवर्स तक पहुंच जाए। देखिए फ्रेंड्स आपकी री इन्वेस्टमेंट, जब मैंने आपको री इन्वेस्टमेंट कहा था कि आप तब री इन्वेस्टमेंट, अ, ये ना करें, अगर आपने तभी बंद की होती तो अभी हम बहुत ज़्यादा आगे फ्रेंड्स हो जाते। तो चलिए फ्रेंड्स अभी से भी कोई देर नहीं हुई है, वो कहते हैं कि देर से ही। अब फ्रेंड्स अब मैं यूट्यूब पे आपको पहले ही बता दिया था कि री इन्वेस्टमेंट को बंद किया जाए, उसके बाद ai marketing ऑफिशियल से आपको जो है वो न्यूज़ भी आई। लेकिन फ्रेंड्स जिस टाइम हमने पहले कहा था तब लोग मान नहीं रहे थे, वो कह रहे थे कि ये अपनी यूट्यूब पे चलाते रहते हैं, कुछ व्हाट्सएप वगैरह पे भी चला था, कुछ लोग कहते रहते हैं फ्रेंड्स, कुछ लोग नेगेटिव comment करते हैं, पॉजिटिव comment भी करते हैं। 50 अगर comment आते हैं उसमें 48 पॉजिटिव आते हैं, 2 नेगेटिव comment भी आते हैं। तो अगर आपने उस टाइम पे फ्रेंड्स मान लिया होता तो वो चीज़ भी जो है वो आज देखने को आपको मिली। अभी ऑफिशियल आया तो फ्रेंड्स अभी भी वही करना था, 10 दिन पहले भी आपने वही करना था। साथ में फ्रेंड्स मैं दूसरा बता दूं, मैंने आपको या आपको अगर याद होगा, आप हमारे वीडियो को अगर कंटिन्यू फॉलो करते हो तो मैंने एक महीने पहले आपको कहा था कि अगर क्रिप्टो करेंसी लीगल हुआ तो डॉलर में जो है वो गिरावट देखने को मिली। तो आजकल वो न्यूज़ जो है वो ट्रेंडिंग में है। तो मैंने आपको अगर याद होगा आपको एक महीने पहले ये चीज़ बताई थी, उस पर भी कुछ लोगों ने बताया था कि ऐसा नहीं हो सकता। आप फ्रेंड जो जो मैं न्यूज़ रहता हूँ आप सिर्फ उसे याद रखिए, जो वीडियो आप देखते हो उसे याद रखिए और आप देखिए उसका आउटपुट वो रियल निकलता है या नहीं।
आपको जो सारी न्यूज़ है वो रियली देखने को मिलेगी, आपको लगेगा आगे कि नहीं जो बताया था NAInraj ने वो सारा जो है वो देखने को मिलेगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें कुछ ai marketing के कुछ ऐसे अकाउंट है जिनमें कंटिन्यू जो है वो cashback आ रहा है और उनमें ज़ीरो सेल्स प्रॉब्लम जो है वो डिस्प्ले नहीं हो रही है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो लेटेस्ट उन्नीस सात दो हज़ार बाईस का एक सौ इक्कीस डॉलर जो है वो cashback हुआ है, अठारह सात दो हज़ार बाईस का एक सौ इक्कीस cashback जो आया है, सतारह सात दो हज़ार बाईस का आप देख सकते हो एक सौ अठवंजा डॉलर cashback आया। तो कुछ अकाउंट फ्रेंड्स अभी ऐसे हैं जिनमें ज़ीरो सेल्स प्रॉब्लम नहीं हो रही है, लेकिन यहाँ पे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो अकाउंट है उनमें ज़ीरो सेल्स प्रॉब्लम देखी गई है। कुछ में नहीं आ रही है, कुछ में अभी रिसेंटली आई है। तो फ्रेंड्स ये बहुत लोगों को पहले से भी आ रही है कि कईयों को एक महीना दो महीना लगभग ये एक प्रॉब्लम एक महीने से फ्रेंड्स ये चल रही है। आप अगर इस प्रॉब्लम को देखो तो पहले जो आई थी फ्रेंड्स उसको सॉल्व किया गया था, लेकिन अभी जो है वो करंट अकाउंटों में है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स दूसरी ये न्यूज़ है फ्रेंड्स, अभी मैं आपको बता दूँ कुछ ग्रुप जो है ai marketing scam करने के नाम से बने हुए हैं, तो वो आपको जो है वो आपको मैसेज करेंगे। अभी फ्रेंड्स कुछ एक मैसेज देख रहा था मैं, मैसेज मेरे को फॉरवर्ड किया गया था, आपका जो एनबीओ है एनबीओ को सेल कीजिए, एनबीओ और ai marketing का जो है वो मालिक जो ऑनर है वो एक ही है। ऐसा फ्रेंड्स देखिए ऐसा कुछ नहीं है। अभी क्या हो रहा है फ्रेंड्स, कुछ लोग जो है वो नेगेटिव वीडियो जो है नेगेटिव comment जो है वो comment फैला रहे हैं, नेगेटिव जो है वो चीज़ें फैला रहे हैं, तो आपने इनसे अवेयर रहना है। अभी फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं वो क्या करते हैं, जो ये न्यूज़ जो है वो फेक न्यूज़ फैलाते हैं, उनने रखे हुए चैनल Telegram पे बना के। Telegram चैनल पे क्या होता है फ्रेंड्स, कोई भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन दे दे तो आप उसका पता नहीं कर सकते कि ये इन्फॉर्मेशन किसने दी है। अगर फ्रेंड्स वो ग्रुप हो तो फिर आप उस आदमी से पूछ सकते हो कि ये जो आप न्यूज़ फैला रहे हो ये क्यों फैला रहे हो, या ये उससे आप पूछ सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स अगर चैनल हो तो आपको कोई भी पता नहीं चलेगा। तो फ्रेंड्स अगर चैनल से आपको न्यूज़ आती है तो आप चैनल से थोड़ा बचिए, क्योंकि वहाँ पे आप किसी को पकड़ नहीं सकते कि किसने आपको ये करा दिया। हो सकता है आप अपने अकाउंट में कुछ कर दे या जो वो बताए वो स्टेप आप ले ले, बाद में आपको जो है वो सहना पड़े। ऐसे ही फ्रेंड्स कुछ ग्यारह बारह जो अकाउंट थे ai marketing के जो बैन कर दिए गए हैं, वो इन्हीं वजहों से बैन हुए फ्रेंड्स। आपका भी अगर फ्रेंड्स अकाउंट अगर उसमें आ गया तो जो आपके सारे होप है फ्रेंड्स वो सारे ख़त्म हो जाएंगे आपका अकाउंट अगर पकड़ा गया। तो अभी फ्रेंड्स एक्चुअल में यहाँ पे ai marketing में जो भी हैं वो सब 18 प्लस हैं, तो अभी कोई छोटा बच्चा है नहीं जिसे ये चीज़ें बताने की ज़रूरत पड़े, वो ऐसी गलती करें। तो फ्रेंड्स मैं हर बार ही चाहता हूँ आप किसी का भी, आप में से अगर किसी का भी अकाउंट फ्रेंड बैन हो तो हमें दुख होगा, क्योंकि आप हमारी कहीं ना कहीं ये मार्केटिंग हमारी इंडिया से बिलोंग करते हो। आपके अकाउंट पे अगर कुछ भी हो फ्रेंड्स तो सबसे ज़्यादा दुख हमें ही होगा, इसीलिए हम सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो कोई भी अगर वहां से आपको मैसेज करे तो आपने उस मैसेजेस को मानना नहीं है। दूसरा फ्रेंड्स, जो आपका होप जो है, आप नेगेटिव लोग हो रहे हो, देखिए फ्रेंड्स ai marketing के स्कैम जो हैं, वो स्कैम लोग जो आपको स्कैम कर रहे हैं, जो आपको मैसेजेस कर रहे हैं, ai marketing रियल है। अभी कोई स्कैमर आता है फ्रेंड्स, अगर मान के चलिए एग्जांपल कोई चोरी करता है, अगर कोई चोर कहीं पे चोरी करने जाता है, अगर मान के चलो आप अगर कहीं पे चोरी करने गए हो, अगर कोई चोर चोरी करने गया है तो वो तभी जाएगा ना चोरी करने फ्रेंड्स, उसे पता होगा वहाँ पे है। अगर वहाँ पे होगा ही नहीं तो चोरी करने क्यों जाएगा। ai marketing में रियल है सारा कुछ, सेल्स इनकी रियल है, सारी जो है वो सारा कुछ इनका रियल है। अब फ्रेंड्स मैंने एक न्यूज़ अभी आपको बता दी है, एक और चीज़ नोट करके रखना, इन फ्यूचर ai marketing अगर <coughs> काम करे तो वो अपना ऑफिस जो है वो नया खोल सकती है, नहीं तो इनका जो काम है वो सारा घर से भी हो सकता है। मैंने फ्रेंड्स आपको बोला था कि मैं आपको पूरा सीरीज़ में आपको वीडियो जो है वो बताऊंगा ai marketing कैसे वर्क करती है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे अभी बहुत सारे लोगों को नॉलेज नहीं है ai marketing एक्चुअल में वर्क कैसे करती है, तो ये नेगेटिव थॉट तभी आ रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे को जो है वो कवर करने पड़ते हैं ai marketing के अपडेट, इसीलिए वो चीज़ें मैं नहीं बता पा रहा हूँ। अगर मैं उन चीज़ों पे बताऊँ तो फिर मुझे अपडेट से लेफ्ट होना पड़ता है, तो फिर उन्हीं चीज़ों पे मेरे को ध्यान देना पड़ता है। तो फ्रेंड्स आप ऐसे जो है झोंक झांसे में किसी के ना आए, और ऐसे कोई भी अगर आपको स्कैम यहाँ से बताए तो मैंने Telegram की आपको सेटिंग बता दी है पिछली वीडियो में, आप उस वीडियो को देख सकते हो और वो सेटिंग आप कर सकते हो। साथ में फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन जो मेरे को बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, वो कह रहे थे कि सर उनने कहीं पे देखा कि कंपनी जो है, कंपनी ने कुछ विड्रॉल किया अकाउंट से और वो विड्रॉल कर रहे हैं, तो उनका एक्चुअली क्वेश्चन ये था कि उन्होंने आ, किसी अकाउंट से जो है कंपनी विड्रॉल कर रही है और विड्रॉल से पैसा खुद ले रही है। तो ऐसा फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ऐसा कोई नहीं है, आपके अकाउंट से कोई विड्रॉल नहीं कर रहा है आपके अकाउंट से। ये सारे फ्रेंड्स जो भी आपके मिथ है वो सारे मैं आपको क्लियर करूंगा। ये जो आपको इसके रिलेटेड डाउट है कि ये मार्केटिंग जो है आपके अकाउंट से पैसा ले रही है या कुछ कर रही है, तो सब का जो है मैं फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ। अब फ्रेंड्स एग्जाम्पल में देने के लिए आपको ये स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये एक एसबीआई का बैंक है। अभी फ्रेंड्स इस एग्जाम्पल को अगर आप अच्छे से समझ पाओगे तो आपका वो डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा। अभी आपने एसबीआई बैंक में पैसे रखे हैं, सेम ai marketing के अकाउंट में आपके पैसे हैं। आपको फ्रेंड्स ये डिस्प्ले किस पे हो रहे हैं, आपको डिस्प्ले जब आप अकाउंट का बैलेंस चेक कर रहे हो या पैसे ले रहे हो, वो आपको अपने गूगल पे पे दिख रहा होगा कि आपका जो बैलेंस है गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम जिस पे भी आप चेक कर रहे होंगे तो आपको दिख रहा होगा मेरा बैलेंस चौदह हज़ार कुछ है, ऐसा बैलेंस है। लेकिन फ्रेंड्स एक्चुअल में पैसा वो तो एसबीआई वालों के पास है, वो उसका पैसा जो है कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। आपका पैसा जो ai marketing वालों के पास है फ्रेंड्स, आधा तो सेंक्शन में है फिफ्टी परसेंट, लेकिन आधा ai marketing वालों के पास है, तो उन्हें आपके अकाउंट से विड्रॉल करने की क्या ज़रूरत। तो फ्रेंड्स ऐसे जो है ये जो आप मिथ रख रहे हो, ऐसा कोई मिथ नहीं है। पैसा ऑलरेडी उनके पास है फ्रेंड्स। पैसा अगर ये एस बी जैसे एस बी I वाले बैंक के पास पैसा है तो आपके अकाउंट से क्या विड्रॉल करेंगे? आपको तो सिर्फ डिजिट ही दिख रहे हैं ना वहाँ पे, पैसा तो उन्हीं के पास है, तो पैसा उनके पास है तो विड्रॉल करने की ज़रूरत नहीं है उनको। तो ऐसा कोई भी जो आपके मिथ आ रहे हैं, जो भी आपकी डाउट रह रही है, उनको फ्रेंड्स आप दूर कीजिए, ऐसे कोई डाउट्स नहीं है।
आपके कोई भी अगर डाउट आते हैं तो उनको क्लियर करने के लिए हमें आप comment बॉक्स में आप अपने जो है वो डाउट बता सकते हो। दूसरा फ्रेंड्स, नेक्स्ट मीटिंग जो है, नेक्स्ट मीटिंग के लिए चार दिन बाकी है जो उनने बोला हुआ है छब्बीस को। और फ्रेंड्स इस मंथ से पहले मीटिंग जो है वो कंफर्म हो जाएगी। ये जो मीटिंग होने वाली है ये कंफर्म हो जाएगी, क्योंकि इस मंथ के एंड तक इकतीस से पहले अगर ये तीस या इकतीस जिसका भी ये मंथ है फ्रेंड्स, उससे पहले अगर जो भी ये डेट देंगे, उससे पहले छब्बीस की दी हुई है वो डेट जो है अगर उनने सताईस अट्ठाईस आगे अगर दो तीन दिन अगर नहीं बढ़ाई तो वो ये मीटिंग इनको ये मार्केटिंग को लेनी पड़ेगी और ये मीटिंग कन्फर्म है। आप फ्रेंड्स इस चीज़ को भी नोट करके रखना। तो फ्रेंड्स बाकी आई होप आपकी सारी डाउट जो है वो क्लियर हो गई होंगी और जल्दी नेक्स्ट मंथ में आपको जो है इस मंथ के एंडिंग तक आपको डेट दे दी जाएगी और आप नेक्स्ट मंथ से अपना जो है ये मार्केटिंग का पूरा बिजनेस जो है वो स्टार्ट कर पाओ। नेगेटिव चीज़ों से फ्रेंड दूर हो। नेगेटिव फ्रेंड्स आपको तब भी आएंगी जब आप, आप बिज़नेस करोगे आगे, अभी भी नेगेटिव चीज़ें आएंगी तो आपने इन नेगेटिव चीज़ों से दूर रहना है। Thanks for watching this video. Meet you in the next video. Till then take care, bye bye.